एक विदाई ऐसी भी। शादी के संपूर्ण संस्कार कुशलतापूर्वक संपन्न हो गए थे। कहीं कोई रोड़ा नहीं अटका, ना फूफा रूठे, ना सालियाँ रिसाई। बस अब विदा की वेला थी। हम अपनी अर्धांगिनी को विदा कराने को व्याकुल थे। तभी अंदर से आर्तनाद सुनाई पड़ा। औरतों की समवेत सिसकियाँ सुनाई पड़ने लगी। सबसे ज़्यादा आहत हमारी सासू माँ बार बार पछाड़े खा रही थी। दो चार औरतें उन्हें पंखा झल रही थी। हाय, कोई पानी के छींटे मार रही उनके मुंह पर। बुआ सास आंसू पोंछते बोली, लल्ला बिटिया का ख्याल रखना, भाभी की तो मानो जान बसती है उसमें। साली जी जोर जोर से रोती बोली, जीजा जी दीदी को कभी ऊंची आवाज़ में बोलना भी मत, वरना रोते रोते उसने भी धमकी दे दी। पूरा महिला वर्ग ऐसे रो रहा था मानो हम कोई रावण हैं और उनकी बिटिया को हरण करके ले जा रहे हैं। और बिटिया के हाल वो तो सबसे बुरे, कभी माँ कभी बुआ, भाभी, नानी, सहेली सबसे लिपट कर रोते रोते चेहरे के मेकअप का सत्यानाश कर लिया। बावड़ों की समय की अप्सरा इस समय भावुक दृश्य ने मन विगलित कर दिया। मन ने कहा कि धिक्कार है तुझे, इतना निकृष्ट जघन्य अपराधी हो गया तू, इतने लोगों की आत्मा को दुखी करके तो नरक में भी जगह नहीं मिलेगी। और हमने ऐलान कर दिया, मैं आप सबको दुखी नहीं करना चाहता। अपनी जान से ज़्यादा प्यारी बेटी को अपने पास रखो। बारातियों से प्रस्थान करने का कहा। सन्नाटा छा गया। सिसकी की भी आवाज़ नहीं। सास की मूर्छा गायब। हाथ जोड़ बोली, लल्ला ऐसो जुल्म ना करो, ये तो तुम्हारी अमानत है, अब ही विदा किए देते हैं। हमारी विवाहिता भी घबरा गई। पुनः अप्सरा सा रूप लिए हमारे बगल में आकर मुस्कुराती खड़ी हो गई। नानी सास घुटनों को सहलाती धीरे धीरे आई, हमारी बलाएं ली और बोली, ऐ मोर लल्ला, तुम तो बिसाई गयो। बिटिया की विदा समय खूब रोए तो जानो, बिटिया ससुराल में खूब सुखी रहत है, टोटका है जे तो।